जय हिंद दोस्तों, आप सभी का FD CLASSES में स्वागत है। आज हम 16 सितंबर को जितने भी इम्पोर्टेंट करंट अफेयर बनेंगे उन सभी क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। यदि आपको किसी भी क्वेश्चन में किसी भी प्रकार का डाउट हो तो कमेंट जरूर कर देना है। यदि आप हमारे वीडियो में पहली बार है तो चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर ज़रूर करें, साथ ही बेल आइकन को भी दबाएं जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिल सके। यदि आप हमारे टेलीग्राम चैनल से नहीं जुड़े हैं तो आप उससे भी जुड़ सकते हैं। चलिए आज का पहला क्वेश्चन देखिए। शिक्षक दिवस पर राज्य स्मृति पुरस्कार से किसे सम्मानित किया गया है? तो इनका सही आंसर होगा राज्य के चार शिक्षकों को राज्य स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है, जिनमें से पहला है सुश्री ममता आहार को डॉक्टर पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दूसरा है श्रीमती मधु तिवारी को डॉक्टर मुकुटधर पांडे स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तीसरा है श्रीमती रश्मि वर्मा को डॉक्टर बलदेव प्रसाद मिश्र स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तीसरा है, माफ़ कीजिएगा, चौथा है श्रीमती इंदिरा चंद्रवंशी को श्री गजानन माधव मुक्ति बोध से सम्मानित किया गया है। इसका सही आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी को सम्मानित किया गया है। याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आने वाले एग्जाम में आपको इससे एक नए क्वेश्चन देखने को मिल सकता है या आपको इसी तरह कोर्ट में भी दे सकते हैं कि सही जोड़ी मिलाने के लिए, इसलिए याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट है। प्रदेश के चार शिक्षकों को प्रदेश के महान साहित्यकारों के नाम पर स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है और उन्हें पचास पचास हज़ार रुपये की राशि और प्रशस्ति पत्र प्रदान किया गया है। बावन में से अड़तालीस शिक्षकों को राज्य शिक्षक सम्मान और इक्कीस इक्कीस हज़ार रुपये की राशि और प्रशस्ति पत्र प्रदान किया गया है। राज्य स्मृति पुरस्कार पाने वाले शिक्षक जिसमें सुश्री ममता आहार जो रायपुर जिले के रहने वाली हैं, डॉक्टर पदुमलाल पुन्नालाल बख्शी स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दूसरा है श्रीमती मधु तिवारी जो कोंडागांव जिला के रहने वाली हैं, डॉक्टर मुकुटधर पांडे स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तीसरा है श्रीमती रश्मि वर्मा जो रायगढ़ जिला के रहने वाली हैं, डॉक्टर बलदेव प्रसाद स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया है। चौथा है श्रीमती इंदिरा चंद्रवंशी जो खैरागढ़ छुईखदान गंडई जिला के रहने वाली हैं, श्री गजानन माधव मुक्तिबोध स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया है।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, राज्य सरकार की किस योजना को झारखंड सरकार ने सराहना की है? तो इनका सही आंसर होगा राज्य सरकार की नरवा विकास योजना को झारखंड सरकार ने सराहना की है। याद रखेंगे दोस्तों, इंपॉर्टेंट है। राज्य सरकार की नवाचारी पहल नरवा विकास के तहत छत्तीसगढ़ में भूजल उपचार संबंधित हो रही कार्यों की सराहना झारखंड राज्य सरकार के अधिकारियों की टीम द्वारा अवलोकन करते हुए की गई है। प्रधान मुख्य वन संरक्षक श्री वी श्रीनिवासन राव ने बताया है कि झारखंड की मरेगा टीम द्वारा विगत दिवस छत्तीसगढ़ में प्रवास के दौरान जशपुर वन परिक्षेत्र के लोदाम बीट अंतर्गत एक करोड़ पैंतीस लाख रुपए की लागत से निर्मित नरवा जामझरिया नाला में क्षेत्र उपचार और मिट्टी बांध का निरीक्षण किया गया है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चीन में आयोजित महिला एशिया कप चैंपियनशिप में बीजापुर के कितने खिलाड़ी भारतीय टीम में शामिल रही हैं? तो इनका सही आंसर होगा छत्तीसगढ़ से मतलब बीजापुर के दो खिलाड़ी चीन में आयोजित महिला एशिया कप में शामिल रही हैं। आप इमेज में देख सकते हैं, यह है विमला तेलंग और यह है रेणुका तेलंग। चलिए ध्यान देंगे, 29 अगस्त से 3 सितंबर तक चीन के पिंग टाउन आइलैंड में आयोजित सॉफ्टबॉल 18 महिला एशिया कप चैंपियनशिप में बीजापुर की विमला और रेणुका तेलंग भारतीय टीम में शामिल रही हैं। इस चैंपियनशिप में भारतीय सॉफ्टबॉल टीम के कोच की जिम्मेदारी बीजापुर जिले के श्रम निरीक्षक सोपान कर्णेश्वर को सौंपी गई थी। विमला तेलम और रेणुका तेलम बीजापुर के रहने वाली हैं, इसे भी याद रखेंगे और यह सॉफ्टबॉल खिलाड़ी भी हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, वोटर हैंगर इंडेक्स रिपोर्ट में सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री कौन बना है? तो इनका सही आंसर होगा वोटर हैंगर रिपोर्ट में सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री के रूप में श्री मुख्यमंत्री भूपेश बघेल बना है। आप इमेज में देख सकते हैं, यह है छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जी। याद रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। छह राज्यों में जहां चुनाव होने वाले हैं उनमें सबसे लोकप्रिय मुख्यमंत्री के रूप में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल उभरे हैं। तीन चौथाई मतदाता भूपेश बघेल के कार्य से खुश हैं। यह जानकारी I A N S C voter hunger index report द्वारा किए गए ताज़ा सर्वे में बताया गया है। इंडेक्स में मतदाताओं से पूछा गया है कि क्या वे अपने मुख्यमंत्री के कामकाज से खुश हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पीएम मोदी ने छत्तीसगढ़ में कितने करोड़ रुपए की रेल परियोजनाओं को समर्पित किया है? तो इनका सही आंसर होगा पीएम नरेंद्र मोदी ने 350 करोड़ रुपए की रेल परियोजनाओं को मंजूरी दी है। याद रखेंगे, पीएम नरेंद्र मोदी ने छत्तीसगढ़ के रायगढ़ में लगभग 6350 करोड़ रुपए की चार रेल क्षेत्र परियोजनाएं राष्ट्र को समर्पित की हैं, जिसमें पहली परियोजना छत्तीसगढ़ पूर्व रेल परियोजना चरण एक है और दूसरी रेल लाइन चांपा से जामंगा के बीच दूसरी रेल लाइन परियोजना को समर्पित की है। तीसरी परियोजना पेंड्रा रोड से अभनपुर के बीच तीसरी रेल लाइन परियोजना है। चौथी परियोजना एक एम जी आर प्रणाली है जो तराईपल्ली कोयला खदान को N T P C Lara power station से जोड़ती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, भारत I am L प्रमाण पत्र जारी करने वाला कितने नंबर का देश बन गया है? तो इनका सही आंसर होगा Bharat O I L M प्रमाण पत्र जारी करने वाला तेरहवां देश बन गया है। याद रखेंगे, Bharat O I M L international organisation of legal metrology certification जारी करने वाला दुनिया भर में अधिकृत तेरहवां देश बन गया है। याद रखेंगे, इनके फुल फॉर्म भी इम्पोर्टेंट है। यह घरेलू विनिर्माताओं को अपने वजन और माप उपकरण अंतर्राष्ट्रीय बाजार में बेचने की अनुमति देता है। उपभोक्ता मामले विभाग अब O I M L pattern अनुमोदन प्रमाण पत्र जारी कर सकता है, जो बाट और माप बेचने के लिए अनिवार्य है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, पिछले वीडियो में हमने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि घड़वा कला पर 11 दिवसीय कार्यशाला कहाँ आयोजित किया जा रहा है? तो इनका सही आंसर होगा रायपुर में घड़वा कला पर 11 दिवसीय कार्यशाला आयोजित किया जा रहा है। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, स्वच्छ वायु सर्वेक्षण में रायपुर शहर कितने नंबर पर है? तो इनका सही आंसर आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। साथ ही आप इसमें बताना है कि स्वच्छ वायु सर्वेक्षण में पहले स्थान पर कौन सा शहर है, इसे भी बताना है। चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय छत्तीसगढ़।